जय माता दी मित्रों, मेरा नाम पंडित प्रकाश जोशी, स्वागत है मेरे YouTube Facebook channel Astro aaj में। मित्रों, आज हम चर्चा करने वाले हैं मकर राशि के जनवरी यानी कि साल के शुरुआती महीने जनवरी 2022 के मासिक राशिफल के बारे में कि कैसी होगी मकर राशि वालों की धन की, स्वास्थ्य की, उनके काम की, उनके व्यापार की स्थिति, क्या ग्रह गोचर बदलाव लाएंगे। मकर राशि पे शनि की साढ़े साती भी चल रही है, तो क्या जनवरी का महीना रहेगा इसके बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले स्वास्थ्य के बारे में चर्चा करेंगे। तो स्वास्थ्य के बारे में चर्चा करें तो स्वास्थ्य भाव में जनवरी के महीने में बुध और शनि लगनगत बैठे हैं, यानी कि नई पॉजिटिविटी आपके अंदर आ जाएगी, मोटिवेटिव मोटिवेट रहने वाले हैं जनवरी के महीने में। पढ़ने लिखने का शौक जागृत होगा या ऑनलाइन कुछ ना कुछ जनवरी के महीने में मकर राशि वाले सीखने वाले हैं। कुल मिला के काफ़ी अच्छी स्थिति जनवरी के महीने में हेल्थ की रहने वाली है। अब बात करते हैं धन की, धन के लिए महीना कैसा रहेगा। तो धन के लिए जनवरी का महीना 50-50 रहने वाला है, यानी कि एक तारीख से लेकर और 14 जनवरी तक धन की स्थिति काफ़ी अच्छी रहने वाले हैं। धन का फ्लो बिल्कुल नॉर्मल रहेगा। इसी प्रकार से 15 तारीख से 30 तारीख तक बुध हो जाएंगे वक्री, ऐसे में आपका आपको आपका काम बनेगा नहीं, धन आएगा नहीं, कर्जा हो सकता है, कर्जा लेना आपको पड़ सकता है 15 से 30 तारीख के बीच में। तो जो भी आपका धन से संबंधित काम है 1 से 14 के तारीख के बीच में निपटा ले। 15 के बाद या जनवरी के अंत में बुध वक्री हो जाएंगे, जिससे कि आपको बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। इसलिए जो भी धन से रिलेटेड है, किससे धन मंगाना है, धन लेना है, तो वो आप 15 जनवरी से पहले पहले वो काम कर लें। इसी प्रकार परिवार भाव की अगर बात करें तो परिवार भाव के स्वामी है मंगल, और मंगल जनवरी में रोचक योग बना रहे हैं, यानी कि भूमि के योग, रेनोवेशन के योग और घर में लेबर से संबंधित कोई ना कोई काम आपके घर में जनवरी के महीने में होने के योग बन रहे हैं। यानी कि जनवरी का महीना देखा जाए तो प्रॉपर्टी खरीदने या बेचने का योग, या अचानक ऑफर आ जाएगा आप पे, या रेनोवेशन का काम होगा, या कोई ना कोई लेबर का काम आपका होगा। माता पिता के स्वास्थ्य में हल्की समस्या जनवरी में रह सकती है, या माता पिता से हल्का वाद विवाद रह सकता है, इन दोनों में से कोई चीज़ हो सकती है। अब बात कर लेते हैं संतान की। तो संतान भाव में वृषभ राशि के राहु बैठे हुए हैं, तो कहीं ना कहीं जनवरी में संतान की कुछ दिनों के लिए यात्रा के योग नज़र आ रहे हैं, यानी कि कुछ दिनों के लिए परिवार से दूर जाने के योग संतान के योग नज़र आ रहे हैं। और संतान अचानक जनवरी में कोई ना कोई खर्चा आपका जरूर करवाने वाली है, ऐसा योग नज़र आ रहा है। अब नौकरी के बारे में बात कर लेते हैं। तो नौकरी में भद्र योग बन रहा है, यानी कि आपको जनवरी के महीने में कोई न्यू ऑफर प्राप्त हो सकता है, या अगर आप जनवरी के महीने में चाहते हैं कि पुरानी नौकरी से नई नौकरी में जाना, तो चेंज करना आपके लिए लाभकारी सर्वश्रेष्ठ रहेगा। पुरानी जगह पे अगर रहना चाहते हैं तो वहाँ पर नॉर्मल ही रहने वाला है। यानी कि जनवरी में ज़्यादा ग्रोथ के अच्छे योग बन रहे हैं, लेकिन नई जगह पे बन रहे हैं, याद रखिएगा। या आपने सोचा नहीं है तो आप जनवरी में इंटरव्यू ज़रूर दें, तो आपका सिलेक्शन होने के चांसेस भी ठीक ठाक हैं। इसी प्रकार से दाम्पत्य जीवन में बात करें, खासकर प्रेमी और प्रेमिकाओं की बात करें जिनकी लव लाइफ चल रही है, और जिनकी नहीं चल रही है तो उनके लिए तो ये राशिफल है ही नहीं। जिनकी लव लाइफ चल रही है उनके बारे में बात करें तो उनका हल्का फुल्का वाद विवाद जनवरी में बन रहा है और आपके पार्टनर को कोई ना कोई फाइनेंशियल हल्का फुल्का नुकसान जनवरी के महीने में हो सकता है। बात करें पति और पत्नी की, तो आपके पार्टनर को रक्त, पेट संबंधी या इन्फेक्शन से संबंधित प्रॉब्लम जनवरी में रह सकती है। करियर में उनकी अच्छी ग्रोथ जनवरी में दिखाई देगी। इसी प्रकार से व्यापारियों के बारे में बात करें तो कहीं ना कहीं शुक्र जो व्यापार के स्वामी हैं वो व्यय भाव में जनवरी के महीने में गोचर में हैं, तो स्थान परिवर्तन के योग नज़र आ रहे हैं। यानी कि या तो जहां आप व्यापार कर रहे हैं वहां से आपका स्थान परिवर्तन होगा, या आप अपनी प्लेसमेंट चेंज करने वाले हैं, या कोई ना कोई, क्योंकि व्यय भाव में शुक्र होने का मतलब जनवरी के महीने में कोई ना कोई बड़ा निवेश आप करने वाले हैं, याद रखिएगा। तो कहीं ना कहीं जो बड़ा निवेश आप करने वाले हैं, जो जोखिम व्यापार को बढ़ाने के लिए आप जनवरी में लेने वाले हैं, वो लाभकारी ही रहने वाला है, याद रखिएगा। तो मित्रों, आज हमने चर्चा करी मकर राशि के जनवरी 2022 के राशिफल के बारे में। यदि आपको जानना है कि 12 महीने कैसे रहेंगे, ओवरऑल 2022 कैसा रहेगा, तो आपको 8-9 वीडियो के बाद मकर राशि 2022 की वीडियो मिल जाएगी, उसको पूरा का पूरा देखिएगा, उससे आपको बड़ा लाभ प्राप्त होगा। मित्रों, इस कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। जय माता दी मित्रों।